How to transfer photos and videos mobile to Windows 11 laptop. तो गाइस आज मैं स्पेशली एक यूनिक टाइप का टॉपिक कवर करने वाला हूँ, स्पेशली फॉर लैपटॉप यूज़र्स के लिए जो कम्प्लीटली बिगिनर है, जिन्होंने अपने लाइफ में फर्स्ट टाइम एक लैपटॉप परचेस किया है, जो कि एक कम्प्लीटली विंडोज़ 11 का लैपटॉप है। और आपको नहीं पता कि मोबाइल टू विंडोज़ 11 के लैपटॉप में आपको फ़ोटोज़ एंड वीडियोस कैसे ट्रांसफ़र करने हैं, शेयर करने हैं विदाउट ब्लूटूथ। तो आज का टॉपिक आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा और ये जो टॉपिक है स्पेशली फॉर मैं बिगिनर्स के लिए कवर कर रहा हूँ। लास्ट ईयर मैंने विंडोज़ 10 का भी बताया था कि विंडोज़ 10 में कैसे ट्रांसफ़र करना है, और अभी लेकिन विंडोज़ की तरफ से नया वर्जन आ चुका है, नए विंडोज़ का नया अपडेटेड वर्जन विंडोज़ 11। तो अगर आपने अपने लैपटॉप में अभी तक विंडोज़ 11 अपडेट नहीं किया है, इंस्टॉल नहीं किया है, तो आपको कई सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे यूट्यूब पर। आप विंडोज़ 11 को इंस्टॉलेशन प्रोसेस आप चेकआउट कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे पास ये जो लैपटॉप है ये बेसिकली विंडोज़ 11 पर रन कर रहा है। तो यहाँ पर अगर मैं सिस्टम पे टैप करूँ तो ये जो आपको यूआई दिख रहा है ये पूरा का पूरा यूज़र इंटरफेस विंडोज़ 11 का है। तो लेट्स मैं आपको इसका वर्जन दिखा देता हूँ। तो you see, तो ये विंडोज़ 11 है जो मैं यहाँ पर रन कर रहा हूँ। तो विंडोज़ 11 में आपको फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ कैसे ट्रांसफ़र करने हैं मोबाइल टू विंडोज़ 10 के लैपटॉप में, लेट मी शो यू. तो यहाँ पे गाइस दो तरीका है जिसका यूज़ करके आप फाइल्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वीडियोस को, फोटोज़ को भी। पहला तो है ब्लूटूथ, सेकेंड गूगल ड्राइव, और एक थर्ड जो है और पेन ड्राइव का यूज़ करके भी आप कर सकते हैं। और फोर्थ जो है सबसे इजी और सिंपल है जिसमें आपका काम भी जल्दी हो जाएगा, वो है कि आप मोबाइल के यूएसबी केबल का यूज़ करके आप मोबाइल को अपने विंडोज़ 11 से कनेक्ट कर सकते हो एंड उसके बाद अपने फ़ोटोज़, फाइल्स एंड वीडियोस को ट्रांसफ़र कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। ये जो यूएसबी केबल है ये कुछ नहीं, जो मोबाइल के साथ में जो चार्जर आता है, चार्जर आता है हमारे, उस चार्जर का जो यूएसबी केबल है वही आपको यूज़ करना है। और बेसिकली आपको टाइप सी यूज़ करना पड़ेगा, राइट। तो मेरे पास जो लैपटॉप है ये बेसिकली टाइप सी है, तो आपको टाइप, आप भी पूरा जनरेशन टाइप सी का है तो आपका मोबाइल भी टाइप सी का ही होगा। तो आपको टाइप सी का एक यूएसबी केबल यूज़ करना है, आप कोई भी मोबाइल का यूज़ कर सकते हो, डजेंट मैटर। तो सबसे पहले आपको मोबाइल को अपने विंडोज़ 11 से कनेक्ट करना होगा। तो इसे कनेक्ट करने के लिए पहला जो ये पार्ट है यूएसबी का, ये आपको अपने लैपटॉप के यूएसबी पोर्ट से कनेक्ट करना है। मतलब इस तरीके से आपको कनेक्ट करना है, राइट। तो ये लैपटॉप से कनेक्ट हो गया। अब जैसे ही मैं इस वाले पोर्ट को अपने मोबाइल से कनेक्ट करूंगा तो यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आएगा, उसमें आपको ट्रांसफ़र फाइल का ऑप्शन चूज़ करना है और वो इंपॉर्टेंट है, उसको स्किप मत करना। तब जैसे मैं यहाँ पे कनेक्ट करूँ तो यहाँ पे एक फन सा एक नोटिफिकेशन आएगा, राइट। तो सिंपल से आपको इसे ऑन कर देना है और जैसे आप ऑन कर दोगे तो एक बार मैं फिर से आपको दिखाता हूँ। ये मैंने डाल निकाला, फिर से डाला और डालने के बाद यहाँ पर अभी देखो जैसे मैं ये इसमें दूसरा ऑप्शन चूज़ करता हूँ, लेट्स से। तो यहाँ पर अभी जो मोबाइल है अभी ये बेसिकली नया मोबाइल है, तो नए मोबाइल में ऐसा ऑप्शन आएगा। अगर आपके पास पुराना मोबाइल है 2-3 साल पहले वाला, तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन आएगा नोटिफिकेशन बार में, तो वो आपको पिक करना है, उसमें आपको ट्रांसफर फाइल का ऑप्शन पिक करना है। तो यहाँ पे मैं एक बार आपको फिर से दिखाता हूँ ताकि आपको ईजी समझे। तो सिंपल से आपको ये वाला ऑप्शन पिक करना है, फाइल ट्रांसफर, और इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आपका मोबाइल आपके लैपटॉप से कनेक्ट हो जाएगा और आपके लैपटॉप में यहाँ पर जो भी मुझे नोटिफिकेशन आया वो नोटिफिकेशन मतलब एक अलर्ट है कि आपका मोबाइल आपके लैपटॉप से कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। और ये इंपॉर्टेंट स्टेप है गाइस, इसको स्किप मत करना। अगर आपने प्रॉपर तरीके से नहीं किया जैसे मैंने एक्सप्लेन किया है तो आपका फाइल आप ट्रांसफ़र नहीं कर पाओगे। अब यहाँ पर कनेक्ट तो ये वैसे आपके मोबाइल से आपके Windows 11 से कनेक्ट तो हो ही चुका है, लेकिन फिर भी एक बार आप कंफर्म करना चाहते हैं कि ये कनेक्ट हुआ है कि नहीं, तो ये आप कैसे चेकआउट करेंगे। ये चेकआउट करने के लिए आपको अपने माई कंप्यूटर में जाना है। वहाँ पर अगर आपको अपने मोबाइल का नाम दिख रहा है जो भी आपने कनेक्ट किया है, वहाँ पर अगर आपको दिख रहा है दैट मीन्स आपका मोबाइल आपके Windows 11 से कनेक्ट हो चुका है and you are ready to transfer the files.
तो नाउ मैं एक बार आपको प्रोसेस दिखाता हूँ। तो यहाँ पर ये रहा, मैं जाता हूँ माई कंप्यूटर में टॉप राइट साइड में, एंड यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये मेरा मोबाइल का नाम है इन्फिनिक्स नोट 11। तो ये यहाँ पर शो कर रहा है। जैसे मैं इस पर टैप करूँगा तो ये है मोबाइल की इंटरनल मेमोरी, और इसमें अगर टैप करूँ तो ये पूरा है मोबाइल का पूरा डेटा जो इसमें शो कर रहा है। अब बस आपका मोबाइल आपके Windows 11 से कनेक्ट हो चुका है। अभी आपको फाइल ट्रांसफरिंग का प्रोसेस स्टार्ट करना है। सो, सबसे पहले अभी यहाँ पर मोबाइल तो अपने Windows 11 से कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर मैं लैपटॉप टू यानी कि Windows 11 के लैपटॉप में से मोबाइल में कोई फ़ोटो को ट्रांसफ़र करूँगा और उसके बाद मोबाइल टू Windows 11 के लैपटॉप में कोई वीडियो को ट्रांसफ़र करूँगा, जिससे आपको दोनों का प्रोसेस समझ में आएगा। तो अभी यहाँ पर दोनों कनेक्ट हो चुका है। तो सबसे पहले अभी ट्रांसफरिंग का प्रोसेस करते हैं। तो इसके लिए मैं माई कंप्यूटर में जाऊँगा। तो माई कंप्यूटर में जाने के बाद डायरेक्टली आपको कोई भी फोल्डर में जाना है जिसमें भी आपने कोई भी फोटो या वीडियो को शेयर किया हो, यानी कि सेव करके रखा हो। तो यहाँ पे मैं डॉक्यूमेंट्स के फोल्डर में मैंने तीन फोटो रखे हैं और ये तीनों को मैं इसमें अपने मोबाइल टू, अब सॉरी, अपने लैपटॉप टू मोबाइल में शेयर करना चाहता हूँ, ट्रांसफर करना चाहता हूँ। तो तीनों को मैं चूज़ करूँगा। तीनों को चूज़ करने के बाद यहाँ पर अगर आपको जो भी आपका फोटो है वीडियो है सबको आप एक साथ चूज़ करना चाहते हो तो आपको अपने माउस पे प्रेस करके रखना है और उसके बाद, सॉरी, आप, आपको अपने माउस पे प्रेस करके रखना है और उसके बाद रोटेट कर लेना है, तो ऑटोमेटिकली सब सिलेक्ट हो जाएंगे। सिलेक्ट करने के बाद आपको अपने लैपटॉप पे जाना है, कंट्रोल सी करना है, लैपटॉप पे कंट्रोल सी करना ताकि जो फोटो आपने चूज़ किया है, सिलेक्ट किया है, वो सारा कॉपी हो जाए।
कॉपी होने के बाद आपको डायरेक्टली जाना है अपने माइक, अपने मोबाइल के फोल्डर में। ये है मोबाइल का फोल्डर, इस पे जाना है, मोबाइल की मेमोरी कार्ड में जाना है और उसके बाद जाना है आपको कोई भी फोल्डर में जिसमें भी आप फोटो को शेयर करना चाहते हो। तो मेरे केसेस में मैं यहाँ पे जाऊँगा D C I M. D C I M basically ये गाइस अपने मोबाइल का सबसे इंपॉर्टेंट फोल्डर होता है, जिसमें हम जो भी चीज़ों को कैप्चर करते हैं वो डी सी I am के फोल्डर में दिखता है हमारे मोबाइल का। तो डी सी I am का फोल्डर हमेशा पिक करना। कैमरा के ऑप्शन में यहाँ पर डायरेक्टली मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो you see ये पेस्ट हो चुका है। तो एक बार मैं दिखा देता हूँ, ये अभी मोबाइल के फोल्डर में ही हूँ, डी सी I am के फोल्डर में, और यहाँ पर अगर आप चेक करोगे तो ये रहा वो फोटो जो अभी मैंने ट्रांसफ़र किया mobile to sorry laptop to mobile में। अब यहाँ पर ये प्रोसेस दिखा नहीं because ये फोटो है तो क्विकली ट्रांसफ़र हो गया और दिखा नहीं प्रोसेस। तो अभी जो फोटो मैंने ट्रांसफ़र किया उसको मैं अपने मोबाइल में दिखाता हूँ, तो because वो मोबाइल में आ चुका है। तो ये रहा वो फोटो, you see ये रहा। और यही फोटो को मैं अभी अपने लैपटॉप में दिखाता हूँ डॉक्यूमेंट्स के फोल्डर में। और ये रहा वो फोटो जो अभी मैंने Windows 11 से अपने मोबाइल में ट्रांसफ़र किया। सो ये रहा, ये पहला वाला जो थर्ड नंबर पे है, और ये जो मंकी वाला है ये रहा। तो ये जो प्रोसेस था ये Windows 11 से अपने मोबाइल में ट्रांसफ़र करने का प्रोसेस था फोटोज़ को। अब बारी है कि वीडियो को कैसे ट्रांसफ़र करना है। तो वीडियो को भी सेम टू सेम ऐसे ही ट्रांसफ़र करना है। अब लेकिन मैं थोड़ा डिफरेंट बताऊंगा। तो पहला जो मैंने बताया वो मैंने Windows 11 से मोबाइल में ट्रांसफ़र करने का प्रोसेस बताया, और अभी जो बताऊंगा वो मैं मोबाइल से Windows 11 में ट्रांसफ़र कैसे करना है वो बताऊंगा। तो अभी मोबाइल टू Windows 11 में ट्रांसफ़र करने के लिए मैं वीडियो का यूज़ करूंगा, वीडियो को ट्रांसफ़र करूंगा। तो इस अगर मोबाइल टू आप अपने Windows 11 में ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल के फोल्डर में जाना है, मोबाइल की मेमोरी कार्ड में जाना है, और यहाँ से आपको किसी भी फोल्डर में चले जाना है, उस फोल्डर में जाना है जिसमें आपने कोई वीडियो को स्टोर करके रखा हो। तो मैं डी सी एम के फोल्डर में जाता हूँ और यहाँ पर मैं कोई भी एक रैंडम सा, ओके तो यहाँ पे कोई वीडियो नहीं है तो लेट्स मैं कोई दूसरा जाता हूँ। तो ये ओपन कैमरा में मैंने एक वीडियो रखा है, तो ये टू नाइन्टी वन एम बी का एक वीडियो है, इसे मैं एक बार आपको प्ले करके दिखाता हूँ। तो ये बेसिकली इस टाइप का एक छोटा सा वीडियो है जो दो मिनट का है, तो इसको मैं ट्रांसफ़र करूंगा। ओके, तो ये अभी मोबाइल में है, तो इसे ट्रांसफ़र करने के लिए मोबाइल टू Windows 11 पहले आपको इसको, इस, इसको ऐसा पिक करके पहले आपको इसे सिलेक्ट करना है, और सिलेक्ट करने के बाद कंप्यूटर अपने लैपटॉप के कीबोर्ड पर कंट्रोल प्लस सी ताकि ये कॉपी हो जाए। कॉपी होने के बाद डायरेक्टली आपको डॉक्यूमेंट्स के फोल्डर में जाना है और यहाँ पर आपको कंट्रोल we कर देना है। अगर आप कीबोर्ड का यूज करके ट्रांसफर करना चाहते हैं, अगर आप माउस से करना चाहते हो तो माउस पे आपको राइट क्लिक करना है, वहां पर आपको कंट्रोल कॉपी का एक ऑप्शन आ जाएगा, पेस्ट का भी ऑप्शन आ जाएगा।
तो ये वीडियो यहाँ पर आ चुका है। अब ये जो वीडियो आया है ये बेसिकली माई कंप्यूटर में आया है, ओके, मोबाइल से Windows 11 में आ चुका है। You see ये रहा। अब अगर मैं इसे प्ले करूं तो ये रहा वो वीडियो।
तो गाइस ये जो प्रोसेस मैंने आपको बताया, अगर आप कंप्लीटली बिगिनर हो, आपको एक आपने फर्स्ट टाइम आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हो, तो ऐसे में आपको दो तीन बार ये प्रैक्टिस करना है और करते करते आपको धीरे धीरे इसकी आदत हो जाएगी। I know कि मैंने फर्स्ट टाइम जो बताया वो शायद आपके ऊपर से गया होगा अगर आप कंप्लीट बिगिनर हो, लेकिन आप प्रैक्टिस करोगे दो तीन बार तो ऑटोमेटिकली आपको आ जाएगा। लेकिन जो प्रोसेस मैंने आपको बताया वही सेम टू सेम प्रोसेस आपको अप्लाई करना है। सबसे पहले आपको एक बार मैं आपको रिव्यू बता देता हूँ। प्रीव्यू पहला है आपको अपने मोबाइल से कनेक्ट करना है यूएसबी केबल का यूज़ करके। आपको यूएसबी पोर्ट को यहाँ से यहाँ पे टैप करना है और उसके बाद दूसरा पोर्ट आपको यहाँ पे कनेक्ट करना है। देन उसके बाद डायरेक्टली आपको अपने मोबाइल के किसी फोल्डर में जाना है, वहाँ से आपको माई कंप्यूटर में ट्रांसफर कर देना है फाइल्स एंड प्रोसेस को। कुछ भी अगर आपको डाउट्स एंड क्वेश्चन है आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम अकाउंट का जो लिंक है मैंने वीडियो के डाउन साइड में दिया है, तो आप मुझे वहाँ पे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आई होप आपको सम प्रोसेस समझ आ गया like how to transfer photos and videos from mobile to Windows 11 laptop. So this will help you in 2022 and in future.